हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। एक बार की बात है, raja vikramaditya अपनी राज्यसभा को संबोधित कर रहे थे। तभी उन्हें सूचना मिली कि एक ब्राह्मण उनसे मिलना चाहता है। तो vikramaditya ने ब्राह्मण को अंदर लाने की आज्ञा दी। जब ब्राह्मण आया तो राजा ने आने का कारण पूछा तो ब्राह्मण ने कहा कि वह किसी दान की इच्छा से नहीं आए हैं, बल्कि उन्हें कुछ बताने आए हैं। तब ब्राह्मण ने कहा कि मानसरोवर में सूर्योदय होते ही एक खंभा प्रकट होता है। जैसे जैसे सूर्य का प्रकाश फैलता है, वह खंभा ऊपर उठता चला जाता है और जब सूर्य का ताप अपनी पराकाष्ठा पर होता है और वह सूर्य को स्पर्श करता है, वैसे वैसे सूर्य की गर्मी घटती जाती है, वह छोटा होता जाता है और सूर्यास्त होते ही जल में विलीन हो जाता है। अब तो vikramaditya के मन में जिज्ञासा उत्पन्न हुई कि ब्राह्मण का इससे अभिप्राय क्या है। तो भी तो ब्राह्मण भी उनकी जिज्ञासा को भाप गया। उसने कहा कि वह भगवान इंद्र का दूत बनकर आया है ताकि उनके आत्मविश्वास की रक्षा राजा कर सके। उसने कहा, सूर्य देवता को घमंड हो गया है कि समुद्र को छोड़कर पूरे ब्रह्मांड में कोई उनकी गर्मी को सहन नहीं कर सकता है। लेकिन देवराज इंद्र उनकी बात से सहमत नहीं है। उनका मानना है कि उनकी अनुकंपा प्राप्त मृत्युलोक का एक राजा सूर्य के ताप की परवाह न करके उसके पास जा सकता है। आप वही राजा हैं। अब तक राजा सारी बात समझ चुके थे। उन्होंने सोच लिया, प्राणोत्सर्ग करके भी सूर्य भगवान को समीप जाकर नमस्कार करेंगे तथा इंद्र के आत्मविश्वास की रक्षा करेंगे। उन्होंने ब्राह्मण को दान दक्षिणा देकर विदा किया। दूसरे दिन vikramaditya अपना राज्य छोड़कर चल पड़े और एकांत में जाकर मां काली द्वारा दोनों बेतालों का स्मरण किया। तुरंत ही दोनों बेताल उनके समक्ष प्रकट हुए। तो राजा ने उन्हें खंबे के बारे में बताया तो उन्होंने कहा कि हम खंबे के बारे में जानते हैं। वे राजा को मानसरोवर के तट पर ले गए। रात भर वे उस तट पर रहे और सुबह होते ही अपनी नजर वहां टिका दी जहां से खंबा प्रकट होता था। सूर्य की किरणों ने जैसे ही मानसरोवर के जल को छुआ तो एक खंबा प्रकट हुआ। तो raja vikramaditya तैर कर उस खंबे तक पहुंचे। जैसे ही राजा खंबे पर चढ़े, पानी में हलचल हुई और लहरों ने उठकर vikramaditya के पैर छुए। जैसे जैसे सूर्य की गर्मी बढ़ी, खंबा बढ़ने लगा। दोपहर आते आते सूर्य के बिल्कुल करीब आ गया तो vikramaditya का शरीर जलकर राख हो गया। सूर्य भगवान ने जब खंबे पर एक मानव को जला हुआ पाया तो उन्हें समझते देर नहीं लगी कि यह मानव vikramaditya के अलावा और कोई नहीं हो सकता है।
तो उन्होंने भगवान इंद्र के दावे को बिल्कुल सच पाया। उन्होंने अमृत की बूंदों से vikramaditya को जीवित किया और साथ अपने स्वर्ण कुंडल भी उन्हें भेंट किए। वे कुंडल ऐसे थे कि उनसे कोई भी मनोवांछित वस्तु मांग सकता था। जैसे ही सूर्य अस्त होने लगे, खंभा घटने लगा। सूर्य अस्त होते ही खंभा पूरी तरह घट गया तो raja vikramaditya जल पर तैरने लगे। फिर तालाब किनारे आकर बेतालों को बुलाया। फिर वे उसी जगह आ गए जहां से गए थे। फिर वे अपने महल की तरफ चले गए। रास्ते में उन्हें एक ब्राह्मण मिला। उसने vikramaditya से वे कुंडल मांग लिए। उन्होंने बेहिचक दोनों कुंडल दे दिए और अपने राज्य को लौट गए।